बीट का जूस बनाने के लिए मैंने हाँ पे एक बीट लिया है इसे मैं छील कर इसके बारिक बारिक पहले पीसेस कर लूँगी बीट को मैंने छील लिया है अब इसके हम बारिक पीसेस करेंगे बीट के मैंने बारिक पीसेस कर लिये है इस बित्रूट को मैंने आ लिया है, मिक्सर का पॉट इसमें में डाल रहे हूँ, साथ में मैं इसमें डाल रहे हूँ गुड, यह मैंने हाँ पे थोड़ा गुड लिया है, डालेंगे वन टेबल स्पून वाइट सॉल्ट और हाफ टेबल स्पून रेड सॉल्ट, एक ग्लास प और इसे हम अब मिक्सर में बारिक कर लेंगे, आप चाहे तो इसमें टोमेटो, लॉकी या पालक आपके चोईस एकोडिंगली आप इसमें सबजिया एड कर सकते हो, मैंने इसे ग्राइंड किया है, ग्राइंड करने के बाद में मैं इसमें एक और गलास पानी एड कर रहे इसे मैंने बारिक कर लिया है, अब इसे हम चानली में चानलेंगे, इस तरह से हम जूस को चानलेंगे, जूस को मैंने चानली आप दिखने में भी कितना सुन्दर लग रहा है यह आपको पता ही है कि बीट बहुती ज़्यादा हेल्दी होता है बहुत सहतमन्द होता है और जिसका हेमोगलोबिन जिसे भी हेमोगलोबिन की प्रॉब्लम है कि हेमोगलोबिन कम है उनके लिए तो बहुती ज़्यादा फायदेमन्द है साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टेबल स्पुन भूना हुआ जीरा इससे टेस्ट और भी जादा अच्छा रुकता है एकदम रिफ्रेशिंग जूस है ये और साथ में हेल्दी भी है और इजी टू मेक